मोर सभी पक्षियों में से बड्ढा पंक्षी होता है। मोर के पंख बहुत ही खूबसूरत और रंग बिरंगी होते हैं। एल जन्म से ही मोर के सिर पर एक मुकुट कलगी होती है। मोर एक लंबी और रंग बिरंगी चमकदार गर्दन वाला पंक्षी है। मोर मांसाहारी और शाकाहारी दोनों प्रकार का भोजन कर सकता है। मोर पूरे भारत में पाए जाते हैं, पर ज्यादातर ये हरियाली वाले क्षेत्रों में रहते हैं। मोर को 26 जनवरी उन्नीस में भारत का राष्ट्रीय पंक्षी का दर्जा मिला था। भारत में पाए जाने मोर लगभग एक से 1.5 मीटर तक लंबे होते हैं। यदि वजन की बात की जाए तो भारतीय मोर का वजन 4 से 6 किलोग्राम तक होता है। मोर के पंख सुंदर होने के साथ साथ बहुत ही उपयोगी होते हैं। इनका प्रयोग मुकुट और पंखे बनाने के लिए भी किया जाता है। मोर की पूंछ में कई सारे पंख पाए जाते हैं। मोर के पंखों के आगे का हिस्सा दिखने में चांद जैसे दिखता है। मोर की दो लंबी टांगें भी होती हैं, जो कि बहुत ही बदसूरत होती हैं। मोर का नृत्य बहुत ही मनमोहक होता है। ये अक्सर बारिश में नाचते हैं। मादा मोरनी मोर जितनी खूबसूरत और सुंदर नहीं होती, इसके पंख भी नहीं होते। वैसे तो मोर का भोजन के लिए अनाज और कीट दिखाते हैं, लेकिन ये सांप का भी शिकार करते हैं। पावो क्रिस्टाटुस मोर का वैज्ञानिक नाम है। भारत के अलावा मोर पाकिस्तान, नेपाल और भूटान जैसे शहरों में भी पाया जाता है। संस्कृत में मोर को मयूर कहते हैं। मोर का पंख भगवान श्री कृष्ण के सर पर भी लग होता है। 21 मोरनी हर वर्ष दो बार अंडे देती है। मोर के एक झुंड में एक मोर और तीन से चार मादा मोरनी होती है। अक्सर मोर शिकारियों से बचने के लिए पैर पर चढ़कर बैठ जाते हैं। मोर हवा में उड़ तो सकते हैं कि है, लेकिन ये ज्यादा देर तक हवा में रह नहीं सकते। मोर को हवा में उड़ने से ज्यादा जमीन पर चलना ज्यादा पसंद होता है। मोर एक ऐसा पंक्षी भी है जो भारतीय संस्कृति और सभ्यता का भी हिस्सा है। कार्तिकेय जो भगवान शिव के बेटे हैं, मोर उनका भी वाहन है। मुगलों के बादशाह शाहजहां ने तख्त ए ताउस बनाया था, जो कि मोर की सुंदरता से प्रेरित था। मोर के पंखों का इस्तेमाल सजावट के लिए भी होता है। मोर के पंखों का इस्तेमाल हवा वाले पंखे बनाने के लिए भी किया जाता है। मोर एक तीखी और कठोर आवाज वाला पंक्षी है। आपको ये जानकर हैरानी जरूर होगी कि मोर का बच्चा जन्म लेने के बाद एक दिन बाद ही खाने, पीने और चलने लगता है। दुनिया को जीतने वाला सिकंदर भी मोर का शौकीन था। जब वो यूनान लौटने लगा तो वो अपने साथ कुछ मोर भी ले गया था। मोर लगभग 10 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। मोर की चोंच लंबाई में एक इंच होती है। मोरनी एक बार में तीन से छह अंडे दे देती है, जिसमें से बच्चे निकलने में 28 दिनों का समय लगता है। मोरनी खुद ही अंडों को सहने का काम करती है। आपको यकीन नहीं होगा कि 200 से भी ज्यादा चमकीले रंग के पंख मोर की पूंछ में पाए जाते हैं। मोरनी को अंग्रेजी में पियाहन कहा जाता है और मोर के बच्चों को अंग्रेजी में पी चिक्स कहते हैं। मोर के झुड्डाच को अंग्रेजी में पी फाउल कहा जाता है।
मोर तैर नहीं सकता, ये पानी में तुरंत डूब जाता है। एक मोर ग्यारह तरह की आवाजें निकाल सकता है। इसकी आवाज बहुत ही तीखी और कठोर होती है।